नमस्कार, आपका स्वागत है अर्चना हिडेन रेसिपी में। तो चलिए शुरू करते हैं क्रिस्पी वेज कटलेट की रेसिपी। ना मैदा, ना ब्रेड क्रम, ये छः से सात ब्रेड से मैं बना के तैयार कर दूँगी। और कढ़ाई में पहले सरसों का तेल ले ली हूँ और इसी के साथ एक प्याज और एक कटोरी मटर, हरी मिर्च, कुछ लाल भी हो गई है, अदरक और को चॉप करके मैं ले ली हूँ इस तरह से। आप चॉपर में ही चॉप करें, आप मटर को उबाल के भी ले सकते हैं और बादाम को मैं भून के निकाल लूँगी। यहाँ वीडियो बंद हो गई थी दोस्तों, इसमें मैं तड़के में सौंफ, जीरा और सरसों का डाली हूँ, अजवाइन भी डाली थी। इसमें इसका फ्लेवर बहुत अच्छा जाता है। आपका जो भी तड़का पसंद हो वो डालें। और इसके साथ मैं इसको एक से दो मिनट तक सौते कर लूँगी ताकि हल्का सा मटर सॉफ्ट हो जाए, प्याज भी थोड़ी सी गोल्डन ब्राउन हो जाए। और इसी के साथ मैं एक हाफ बीट और एक गाजर ली हूँ। देखिए मटर अच्छे से सॉफ्ट हो गई है, आप उबली हुई भी ले सकते हैं। साथ में अदरक लहसुन का पेस्ट और रेगुलर मसाला, ये धनिया, लाल मिर्च और हल्दी का पाउडर। ये अच्छे से भून गई है। मसाला को भूनना ज़रूरी है, तब जाके हम ये डालेंगे, नहीं तो ये पानी छोड़ देगी सब्जियाँ। और इसको भी अच्छे से हम ड्राई होने तक भूनेंगे। अच्छे से ड्राई भून गई है तब भी हम नमक डाले हैं। नमक डालने के बाद भी एक से दो मिनट तक इसको और भूनेंगे। और ये पाँच से छः आलू है दोस्तों, मैं बारीक कर ली हूँ चमचे से, नहीं तो आलू बहुत हार्ड हो जाते हैं गर्मा गर्म बारीक नहीं किया जाए तो इस तरह से। और ये मात्र छः से सात ब्रेड से पूरे फैमिली और गेस्ट के लिए मैंने बहुत अच्छा नाश्ता बना के तैयार किया है। और इसमें ना मैं मैदा का यूज की हूँ, ना ब्रेड क्रम का यूज की हूँ, साथ में गरम मसाला और बहुत अच्छा बन के तैयार हुई थी कुटी हुई मिर्च और इसके साथ अमचूर। अमचूर डाल देने से इसका टेस्ट बहुत हाई हो जाता है। तो अगर आप खाते हैं तो डालें, नहीं तो नींबू भी डाल सकते हैं, नींबू से भी अच्छा रहता है। नींबू से डाल देने से थोड़ी सी मसाला सॉफ्ट हो जाती है। और इसी के साथ बादाम और हरी धनिया की पत्तियाँ इस तरह से करके हम अच्छे से मिला लेंगे। ये मसाला बनके तैयार हो गई है। और वो जो मैं ब्रेड था, पाँच से छः ब्रेड है, उसको मैं इस तरह से ग्राइंडर में पीस ली हूँ। अभी आलू ठंडा हो गया है। ये फ्रेश वाली थी, ब्राउन ब्रेड है दोस्तों, ना मैदा का कोई भी मैं सामान यूज़ नहीं की हूँ, ये आटे का आटे वाला ब्रेड है। इस तरह से डाल के मैं मिला दूँगी। अभी मैं हाफ ही डाली हूँ। अगर आप मेरी वीडियो से ज़रा से भी कनेक्ट कर पाती है अर्चना हिडन रेसिपी को आपकी सपोर्ट की बेहद ज़रूरत है। बेल आइकन पे क्लिक करके ऑल पे क्लिक करें ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ वो आप तक ज़रूर पहुँचे। वीडियो कहीं से भी अच्छी लगी हो दोस्तों तो एक लाइक तो बनता है और वीडियो पर नए तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अपने बहन को ज़रूर सपोर्ट करें।
इस तरह से मैं सान दी थी, आधा ही ब्रेड क्रम लगा था दोस्तों मतलब ब्रेड का चूड़ा मैंने मिलाई थी। और इस तरह से चमचे के साइज़ से मैं ले रही हूँ एक आप अपना डिज़ाइन शेप साइज़ अपने तरीके से बना सकते हैं, पर ये वाला बहुत ही अच्छा मतलब खाने में भी आसानी होता है और सर्व करने में देखने से भी ये बहुत अच्छा लुक देता है। जनरली ऐसे ही बन के तैयार होती है। इस तरह से मैं सारे बना लूँगी, पूरे बत्तीस से चौंतीस पीस बन के तैयार हुई थी। और दोस्तों ये पिकनिक पे जाने के लिए मैं कल रात में ही मतलब की हूँ, बनाई हूँ। और सब फैमिली फ्रेंड इसको खा के बहुत खुश है, इतना टेस्टी बन के तैयार हुआ था। ये बनाना बहुत आसान है, ये घर के सामानों से ही मैं बनाई हूँ, बाहर से कुछ भी लाना नहीं पड़ा है। और इसको मैं रख दी थी। आप आप अगर आप आ, मतलब इसको ज़्यादा हो जा रहा है इसमें थोड़े से मैं कॉर्नफ्लोर छिड़क दी हूँ। अगर आप इसको अगर स्टोर करके बना के पहले से रखना चाहें तो इस तरह से करके आप रख सकते हैं। कम करीब एक हफ्ता तक ये ख़राब नहीं होगी। इसको फ्रीज़र में रखें, फ्रोज़न में ऊपर वाला में रख दें और इसको निकाल के खाएं फ्रेश, अपना जब मन करे तो तल के खाएं। इस तरह से देखिए इसका शेप साइज कुछ भी बिगड़ा नहीं है, एकदम अच्छे से ये अपना शेप साइज को होल्ड किए हुए है। मैं दिखा रही हूँ, ये आधा घंटा हो गया मैं इसको मैं निकाली थी फ्रिज से। इसको चलिए मैं तल के दिखाती हूँ। इसके साथ मैं बर्मी सिली ले ली हूँ, ये सबके पास जनरली होता है। और इसमें बर्मी सिली में ये लगा के कर देने से इसका लुक बहुत अच्छे से बदल जाता है। ना तो आपको इसको मैदे के घोल में डुबाना है, और इस तरह से हाथ से सिर्फ रगड़ देंगे तो ये अच्छे से चिपक जाती है। ये मैं एक छोटे वाली को अलग से करके रखी हूँ उसको टेस्ट के लिए कि तेल में ये सब नीचे गिरती तो नहीं है, पर ये गिरी नहीं थी। और इसका क्रंच बहुत देर तक बना रहता है दोस्तों। देखिए इस तरह से मैं कुछ भी मतलब लगाई नहीं हूँ, मैदा का घोल वगैरह कुछ भी लगाई नहीं हूँ, ब्रेड क्रम में डुबा के फिर से अलग से नहीं करती, उससे तेल बहुत ज़्यादा एब्जॉर्ब हो जाती है तो खाने में अच्छा नहीं लगता है। देखिए मैं डाल के देखी हूँ, पहले मैं तेल को अच्छे से हीट कर दी, फिर मीडियम मतलब करके, ताकि जला जला ना बन जाए। एक भी उसमें से बर्मिसेली अलग नहीं हुई है, खुल के नहीं निकली है। इस तरह से मैं और भी करके डाल दूँगी, इस तरह से करके सारे मैं छान लूँगी। अभी तो मैं वीडियो शूट कर रही हूँ इसलिए पाँच छः करके दिखा दे रही हूँ। और ये बहुत मज़ेदार बन के तैयार हो, हो मतलब हुई थी और बहुत देर तक ये सही बन के बनी रहती है, क्रंची बनी रहती है।
इसको छानने के बाद किसी चीज़ से ढके नहीं, थोड़ा खुला में हवा लगने दे, उसके बाद आप ढाँपे तो ये सही रहेगी, एक भी नहीं खुली है। और तेल को अच्छे से हीट होना बहुत ज़रूरी है। हीट होने के बाद ही मीडियम फ्लेम पर इसको करेंगे। अब मैं मतलब कम कर दी हूँ अभी गैस को। इसमें तेल भी ज़्यादा एब्जॉर्ब नहीं करता है दोस्तों। आप देख रहे हैं उतना छः से सात मैं छानी हूँ और ऑयल जस का तस पड़ा ही हुआ है। और इसको मैं शेजवान सॉस और ग्रीन चटनी के साथ सर्व की हूँ। ये खाने में बहुत चटपटा स्टार्टर के रूप में भी आप खा सकते हैं। इस ये बन के बहुत अच्छी तैयार हुई थी। एक दिखाती हूँ। बहुत आवाज़ आ रही है मेरे घर में, बहुत लोग, इसलिए मैं आवाज़ को कट कर दी हूँ। बहुत क्रंची और अंदर से एकदम अच्छी सॉफ्ट बनी थी और खाने में बहुत मज़ेदार। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.